पिछले एपिसोड में आपने देखा कि बेरिक टाउन में रहने बाली एना नाम की एक लड़की पिछले कुछ महीनों से बहुत अजीब बरताफ कर रहे थी। उसके पेरिंट्स भी उसके इस बिहेवियर की बज़ा को समझ नहीं पा रहे थे। वो अपना सारा वक्त अपने क कि लाश एक पेर से लटकी मिली और उसके चहरे पर किसी ने क्लाउन जैसा मेकप किया हुआ था। उधराना के बगल में अब क्लाउन डॉल नहीं थी बलकि एक क्लाउन खुद था। अब आगे। 15 साल के लड़के को आधी रात में बेरहमी से मार कर एक पेड़ से लटका दिया। उस लड़के के चहरे पर एक क्लाउन जैसा मेकप भी पाया गया। आए जानते हैं सीनियर ओफिसर जेराल्ड से कि वो अब क्या एक्शन लेंगे। रॉबिन की डेट से घबराया पड़ा था। उसके मॉम उसकी घबराहट को देखकर उसके पास आई और टीवी का चानल चेंज कर दिया। बेटा ये सब न्यूज देखना बंद कर। हम जरा रॉबिन के पेरेंट से मिल कर आ रहे हैं। तू बिल्कुल भी बाहर मत जाना ओके। जॉनी की पेरेंट्स रॉबिन के घर के लिए निकल गए और जॉनी फिर से टीवी पर न्यूज लगा कर बैट गया। लेकिन कुछी देर में टीवी के सारे सिगनल चले गए। घर की लाइट्स भी अचानक ओफ हो गई। टीवी भी बंद हो गया। लेकिन अचानक टीवी सर्प्राइज। टीवी पर उस क्लाउन के हसते ही घर की सारी लाइट्स फ्लिकर करने लगी। जॉनी सुन होकर टीवी स्क्रीन पर उस खौफना क्लाउन को देखे ही जा रहा था। कि अचानक वो क्लाउन टीवी के बाहर आ गया। टूइंकल, टूइंकल, लिल स्टार। इस दिनों की तरह, एना आज भी बड़ी मुश्किल से स्कूल गई थी। पर एना की मौम मेगन काफी घबराई हुई थी। क्यूंकि शाम के छे बच चुके थे और एना अब तक स्कूल से वापस नहीं आई थी। मेगन वैसे ही बहुत डरी हुई थी। उसने स्टीव को फोन मिलाया और उसे सब कुछ बताया। स्टीव भी मेगन की बात सुनकर बहुत घबरा गया था। वो फॉरण ही आना को ढूणने के लिए ओफिस से निकल गया। वहीं दूसरी ओर जब जॉनी के पेरिंट्स घर वापस आये तो उनकी जान ही निकल गई। जॉनी घर के हॉल की सीलिंग से नीचे लटका हुआ था। उसके गले में कई सारे गुबबारे बंधे थे और उसके चहरे पर भी ठीक वैसा ही जोकर वाला मेकप था। जैसा रॉबिन के चहरे पर था। बेरिक टाउन में एक और मडर हो चुका था। जॉनी भी अब इस दुनिया को छोड़ कर जा चुका था। लेकिन बेरिक टाउन की पुलिस के हाथो अब तक एक भी सुराग नहीं लगा था। डिपार्टमेंट के सबसे हुनहार ओफिसर ओफिसर जेराल को अभी कुछ महीनों पहले ही बेरिक टाउन में ट्रांसफर किया गया था। जराल ने कई हाई प्रोफाइल मुर्डर मिस्ट्रीज को सॉल्फ किया था लेकिन ये जराल का पहला केस था जहां उसे समझ नहीं आ रहा था कि आकेर ये मुर्डर्ज हो कैसे रहे हैं। मुर्डर्ज लोकेशन पर किसी के कोई फिंगर प्रिंट्स भी नहीं थे। एविडेंस के नाम पर भी थे तो बस कुछ अतरंगी से दिखने वाले गुबबारे जिन पर अजीब से चहरे बने थे। खेर जराड को जो सवाल सबसे जादा परशान कर रहा था वो था उन बच्चों के चहरे पर एक क्लाउन का मेकप। जराड ने अपनी पूरी इंवेस्टिगेशन टीम को शेहर में जितने भी क्लाउन या सरकस वाले थे उनके बारे में इंफोर्मेशन निकालने के लिए कहा उधर किसी के पास भी एना के बारे में कोई इंफोर्मेशन ही नहीं मिल रही थी। स्टीव और मेगन डरे सहमे से पूरे बैरिक टाउन में आना को ढूंड रहे थे। तब ही स्टीव का फोन बजा और उसके फ्रेंड पीटर ने उससे बताया कि आना को किसी ने बैरिक अंदर बैठी रो रही थी उसके मूँ पर लाल पेंट से एक लंबी सी लाल लाइन पेंटेट थी जैसे किसी क्लाउन की स्माइल बनी हो उसकी आँखों के पास काला पेंट था जो एना के आँसों से अब भी गीला था मेगन ने घबराई हुई आणा को देखते ही कस के गरे लगा लिया आणा के पेरेंट्स उसे वापिस घर ले जाने लगे ग्रेवियार्ट से निकलते हुए आणा ने जब एक नजर पीछे घुमाई तो उसे ग्रेवियार्ट के अंदर वही क्लाउन दिखा जो एक रात पहले उसके कमरे में उसके साथ नाच रहा था उसने आणा को मुस्कुराते हुए अपने हाथ के इशारे से बाय कहा आणा ने कुछ रियाक नहीं किया और बस उस क्लाउन को देखती रही तब ही अचानक जोड़दार बारिश शुरू हो गई और बिजली कड़कने लगी उस बिजली की कड़क में उस आधारन सा दिखने वाला क्लाउन अचानक से वही एक खौफनाक क्लाउन बन गया जो रॉबिन और जॉनी को उनके मरने से पहले दिखा था चीजे अब और ही ज़ादा पेचीदा होती जा रहे थी तब ही ओफिसर जिराल को इस केस से जुड़ा अपना पहला ब्रेक्थ्रू मिला ओफिसर जिराल के केविन में उसका एक टीम मेंबर आया और उससे बोला क्या मिला है ऐसा पुलिस को क्या पता चल गया है उन्हें कि कौन है वो क्लाउन क्या वो क्लाउन ही लोगों के मर्डर्स कर रहा है या इसके पीछे कोई और ही राजचुपा है और एना का इन सम्में क्या रोल है उसके साथ उस ग्रेवियार्ड में क्या हुआ क्या आयना का डॉल वाला क्लाउन और वो भयानक क्लाउन एक ही है